है एब्रिमन स्वागत हो गया है फिर से एक बार अपनी रसोई भाइपरीती में और आज मैं कोई रेसेपी के साथ नहीं आई हूँ आज मैं आई हूँ एक अन्बॉक्सिंग वीडियो के साथ जो मैंने दो चीजे पारसल मंगवाई थी आब वो आ चुकी है तो मैंने सुचा क चलो यह किचन टूल है तो इनसे वीडियो बना लेते हैं अन्बॉक्सिंग की तो यह देखे मैं कैची से खोल रही हूँ बहुत ही तगड़ा टेप लगा के भेजा है और यह खोला तो इसमें मैंने मंगायते मेजरिंग कप और इसमें मुझे दो चीजे और मिली हैं वो भी कुछ हुकसा दिया हुआ है मतलब आप इसमें जब काम हो जाए तो आप इसमें टान सकते हो तो चलो हम इसको निकाल लेते हैं अभी तो यह मुझे चार कप मिले हैं कुछ टूटा भी है फिर मैंने वापस निक्या था इसमें अच्छा ये बात है कि इसमें तीन तरह से हम ल अगर हमें 240 ml नाप नहीं है तो इससे हम नाप सकते हैं और देख लेते हैं कि दूसरा कितने ml का है तो यह दूसरा कप हमको मिला है 120 ml का है और इसमें भी वही कप और टेवल स्पून वाला दिया गया है मगर आप पूरा अगर बताने बैटोंगे ना तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी आप चोड़के बाग जाओगे तो यह तीसरा मिला है 60 ml का और यह भी 1.5 कप है और चम्मच से 5 टेवल स्पून इसमें चीज़े आ जाएगी और यह सबसे चोटा जो है 30 ml का है और इसमें बन फोर्थ कप इसमें आ जाएगा समान जो भी अगर आप रखेंगे इसमें चार चम्मच मिलें अगर चम्मच का हिससा बताऊंगे तो भी बहुत टाइम रख जाएगा तो इससे जब मैं यूज करूंगी तब तो मैं और हाँ इसमें एक चीज़ और है इसमें हमको दो तर अटाइम देक लुए इसमें अछी बहुत है और दील टोड़ा है इसको और मैंने तो यही सोचा था कि वापस कर देती है और मैंने कहाई इसको जब हम मिठाई बगरा बनाएंगे तो उसमें हम इसका इसको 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 फेलाने के काम आ जाएगा तो यह ठीक है और हाँ जब खरीद रही थी तो यह थोड़ा बड़ा लग रहा था मुझे पता नहीं थे कि इतना चोटा निकलेगा ब्रस भी ठीक टाक है काम चला हुआ है और इसके बाद जो है न हमने फिर इसको देखने के बाद फिर से मैंने यह दो अलग से तो यह मुझे कॉंबो में था तो एक पर कलर है और एक औरेंज कलर है इसके उपर पूरा सिलिकॉन का है और यह थोड़ा बहुत हार्ड है बागी तो इसका यूज़ करेंगे तब पता चलेगा तो मुझे बहुत महेंगा लगा क्यूंकि यह दोनों चीज़ें 240 पेकी थी अंदर में जो प्लास्टिक है जो आप देखने पलपर कलर की वह प्लास्टिक जो है ना वह बहुत मुझे हड लग रही थी और हां यह की कंफोटेबल रहेगा खाना बनाने में तो बाकी मैं जब इसको यूज़ करूंगी तो फिर मैं आपको ज़रूर बताऊंग प्लास्टिक है कि इसमें को यूज़ करने में कैसा लगा है और आप मेरे पास यह तीन हो चुके हैं और शुम मेरे पास पहले वाला था मैंने इसलीए खरीदा था तो वह चितक सा गया था तो मैंने यह सोचा था कि यह मेंजरिंग कप में मुझे एक इसपेचिला और झाना तो इसलिए मुझे फिर से दूसरा करना पड़ा और इसके leg5 ठीक है ज्यादा अक्षी नहीं पूरी नहीं है खाली आ काम काम चलाने के हीख है और इस पेचला कराखी बहत ही सुपर डुपर हिट हैं बहुत अच्छे हैं बहुत क्वालिटी पूरी अच्छी है पूरा सिलिकॉन से उपर है और अंदर प्लास्टिक है और यह सब चीजे मुझे अगर आप कम बजट में सोच रहें कि लेने के लिए तो यह परफेक्ट है और आप इसको ले सकते हैं तो चलिए मिलते हैं नेस्ट वीडियो में और अपना ख्याल रखेगा मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ और इस बार होंगे यह सब भी तो वीडियो को लाइक करें कमे